राधे कृष्णा फ्रेंड्स, हर कोई खुशियों की चाबी ढूंढ रहा है। हर कोई खुशियों की चाबी ढूंढ रहा है। अब प्रश्न ये उठता है, खुशियों के ताले पर चाबी लगाई किसने? ये बहुत बड़ा प्रश्न है कि हम अपनी खुशियों के ताले पर खुद चाबी लगा देते हैं और हम फिर चाबी ढूंढते फिर रहे हैं कि चाबी कहाँ है, चाबी कहाँ है, चाबी कहाँ है। फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कैसे कैसे हम अपनी खुशियों पर खुद ही ताला लगा देते हैं। हम अपनी सारी खुशियों के लिए उनके सारे कंट्रोल्स हम अपने रिलेटिव्स, अपने फ्रेंड्स, अपने लव्ड वंस, अपने अड़ोस पड़ोस, सोसाइटी, इन सबको दे देते हैं। ये सारे के सारे हमारी खुशियाँ कंट्रोल करते हैं। जब हम बहुत खुश होते हैं तो उसमें वो आकर, जैसे कि बलून में कोई पिन मार देता है और पंक्चर हो जाता ना, वैसे ये सब लोग आकर हमारी खुशियों को पंक्चर कर देते हैं फ्रेंड्स। तो इसीलिए फिर हम जब हम हम परेशान हो जाते हैं, हम जो चाहते हैं वो कर नहीं पाते हैं या जो हम हम करने जा रहे थे उसमें रोक लग जाता है, तो हमने अपनी चाबी हमने उनको पकड़ा दी थी और उन्होंने हमारी खुशियों के ताले को लॉक कर दिया। फ्रेंड्स, ये मत होने दीजिए, क्योंकि हमारी खुशी हमारे ही हाथ में है। हम यदि खुश होना चाहते हैं तो हमको वो खुशी खुद के अंदर से पैदा करनी पड़ेगी। और जब खुशी हम अंदर से पैदा करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें खुद को बिज़ी रखना पड़ता है। हमको ऐसे नहीं कि हम आ, मतलब इधर उधर ढूंढ जा रहे हैं, ढूंढ रहे उस रूम, उस घर घर के उस रूम में चले गए, उस रूम में चले गए, मार्केट चले गए, मॉल चले गए, पिक्चर हॉल चले गए। इन सब जगहों पर जाने से खुशी नहीं मिलती दोस्तों। खुशी चाहिए तो आपको अपने अंदर से ही ढूंढनी पड़ती है, तभी आपको खुशी प्राप्त होगी। एक साइट है रिलेशनशिप हीरो, मैं इस साइट का कोई ऐड नहीं दे रही हूँ, but because I had seen the site तो मैं आपसे जस्ट शेयर कर रही हूँ कि you can also go on that site. उस साइट पर आप जाते हैं तो आपको बहुत सारे उसमें सजेशंस मिलते हैं, जैसे कि काफ़ी सारी ऐसी डिफ़िकल्ट सिचुएशंस आपके सामने आती हैं, so they give you suggestions for the situations, उन डिफ़िकल्ट सिचुएशन से कैसे बाहर निकलें, उसमें वो सजेशंस दिए हुए हैं। आपका ब्रेकअप हो गया है तो उसमें वो सजेस्ट किया हुआ है कि कैसे आप अपने ब्रेकअप को वापस पैचअप कर लें या कर सकते हैं। तो, तो इसमें आ, कोई कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन आपके सामने आ गई है, ज़रूरी नहीं है कि हर समय आपका कोई लव अफेयर वाला ही सिचुएशन कॉम्प्लिकेटेड होती है या कुछ, मे बी पॉसिबल आप दो भाइयों के बीच में भी ब्रेकअप हो सकता है, दो भाइयों के बीच में भी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन आ सकती है। आपके घर में शादी ब्याह है तो उसमें कोई डिफ़िकल्ट सिचुएशन आपके सामने अराइज कर गई है, तो in that case they give you help a lot.
फ्रेंड्स, जो मैं आपसे कह रही थी कि हम अपनी खुशियों की चाबियाँ दूसरों के हाथ में सौंप देते हैं, और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि कोई दूसरा जो हमारी खुशी नहीं चाहता है वो पता क्या करता है, वो इस तरीके से हमारे सामने वो पेश करता है किसी भी चीज़ को कि हम खुद अपनी खुशियों पर आग लगा देते हैं। मैं आपको अपनी ही ज़िंदगी का एक वाक़या सुना रही हूँ। उस समय मैं ग्रेजुएशन में थी और यूथ फेस्टिवल्स हुआ करते थे, तो यूथ फेस्टिवल के लिए हम लोग गए हुए थे। फ्रेंड्स, मुझे डांस का बहुत शौक़ है, तो मैंने सोलो भरतनाट्यम डांस प्रिपेयर किया और यूथ फेस्टिवल में मैं पार्टिसिपेट करने वाली थी। तो हमारे ग्रुप में जो हम लोग गए थे, उस ग्रुप में एक लड़की ऐसी थी जो मुझसे बहुत जलती थी, जो नहीं चाहती थी कि मैं पार्टिसिपेट करूँ, और वो ये भी चाहती थी कि मैं बहुत इमोशनल हूँ। तो she took advantage of my that emotionality and what she did, youth festival में तो सारे कॉलेजेस आते हैं, उनके स्टूडेंट्स आते हैं, तो एक कॉलेज की एक लड़की भी सोलो डांस परफॉर्म कर रही थी। तो हम लोग तो जैसे सब जगह घूमते फिरते रहते थे ना कि जाकर कहाँ यहाँ जा रहे हैं, वहाँ जा रहे हैं, देख रहे हैं। तो मेरी वो वाली friend, I don't want to take her name, may be possible मेरा उस वीडियो को देखे वो, तो मैं उनका नाम नहीं लेना चाहती, वो खुद ही समझ जाएँ तो बहुत अच्छा रहेगा। तो मेरी वो फ्रेंड ने कहीं वो सोलो डांस देख लिया जो एक दूसरे कॉलेज की एक लड़की कर रही थी, और उसके सोलो डांस डांस में <coughs> एक्सक्यूज़ मी, उसको लगा यदि ये सोलो डांस में मधु को दिखाऊंगी तो मधु अपना डांस नहीं करेगी। वो आई, उसने मेरा हाथ पकड़ा और बोली चल मधु। मैंने कहा कहाँ लेके जा रही हो? बोली चल तो सही। तो ठीक है, मैंने कहा चलो चलते हैं, क्योंकि मैं है ना, कोई मेरे से कितना भी बुरा व्यवहार करे मैं उसके साथ बुरा व्यवहार रिवर्ट नहीं कर पाती हूँ, ये मेरी वीकनेस है या मेरी बेवकूफ़ी, I don't know. तो मैंने उस उसके साथ चली गई और वो मुझे इधर उधर घुमाती रही और लगातार उस लड़की का सोलो डांस देख रही थी। उस सोलो डांस में एक स्टेप ऐसा था जो बहुत ही सुंदर था, वाकई में वो स्टेप ऐसा था कि कोई भी देख ले तो डिप्रेशन में आ जाए। तो जब वो स्टेप वो लड़की प्रैक्टिस करते समय करने वाली थी, उस वक्त उसने मुझे ले जाकर वहाँ खड़ा कर दिया, बोले देख मधु इसका डांस। अब मैंने उसका डांस देखा और वो वाला स्टेप देखा, you know I really came in depression. मैंने ज़िंदगी में कभी हारना नहीं सीखा, हार क्या होती है I don't know. और उस स्टेप को देखकर मुझे लगा यार मेरा तो गया डांस, मैं तो हार जाऊंगी। And you know I did not take part in that competition, and till today I repent that why why I took that decision, because of that girl. मैंने उसको अपनी कैपेबिलिटी की चाबी उस लड़की के हाथ में दे दी थी, जिसका मुझे इतना बुरा खामियाजा भुगतना पड़ा। You know मैंने जब उस लड़की का डांस स्टेज पर देखा, उस लड़की के पूरे डांस में एक वही स्टेप था, बाकी तो सारा का सारा डांस बेकार था you know बेकार डांस था। तो फ्रेंड्स मैं आपको यही सजेस्ट करना चाहूँगी कि कुछ भी हो जाए, कैसी भी सिचुएशन हो, हमेशा अपने ब्रेन को इस्तेमाल कीजिए, अपने डिसीजंस खुद लीजिए, किसी दूसरे के ऊपर अपने डिसीजंस मत छोड़िए। ऐसा ना हो मेरे जैसी सिचुएशन में आ जाएँ। मैंने यदि उस डांस में पार्टिसिपेट किया होता तो डेफिनेटली मुझे फ़र्स्ट प्राइज़ मिलता। बट you know मेरी वो friend she became successful because she took the keys of my success and I gave her the keys. मेरी भी तो बेवकूफ़ी है ना, मैंने उसको चाबियाँ क्यों दे दी अपनी, मुझे नहीं देना चाहिए था। पर you know उम्र भी कोई ज़्यादा होती नहीं है, कुछ समझ भी नहीं होती है, इतना समझ में भी नहीं आता कि कोई आपके साथ गेम प्ले कर रहा है। तो फ्रेंड्स मैं यही कहना चाहूँगी कि कभी भी खुद को दूसरों की शिकार मत बनने दीजिए, दूसरों के इस विशियस सर्कल में खुद को उलझने मत दीजिए। अपनी खुशियों की कीज़, अपनी खुशियों की चाबी, अपनी खुशियों के ताले की चाबी अपने पास रखिए, जब चाहें खोल दें। इसका हमेशा ध्यान रखिए फ्रेंड्स, नहीं तो पछतावा ही रह जाता है और कुछ नहीं। बंद खुशियाँ मायने नहीं रखती, बंद खुशियाँ मायने नहीं रखती, क्योंकि जंग लगी चाबियों से ताले नहीं खुलते। तो अपनी चाबी पर जंग मत लगने दीजिए। Wish you all the best friends. See you soon.